2018 में सरकार बदर जाने के बाज मैं वर्तवाल सरकार ने इस योजना को आगे बढ़ाने के बजा इस योजना को राजनीती की फुटबाल या गोटी बनाने का काम किया निरंतर राजनीति कुरूप से बयानबाजिया और टिपडिया की लिए किसी भी एक मीटिंग में भी राजस्तान सरकार के पूरी मंत्री जो है वो उपस्तित नहीं है अधिक सामने चर्चा होती थी वो कहते थे कि हम इसे सहमत हैं लेकिन राजनीतिक रूप से इस पर लेड़ना है पॉलिटिकल गवर्रमेंट को करना है लेकिन पानी की सिमित्ता के क करण से नया रखबा सजित नहीं हो सकता था जो केवल धौलपूर और सभाई मादूपूर दो जिलों में ही होना था नई दोलाक एकर सीचाई की जो कल्मना की गई थी वो क्योकिन केवल धौलपूर और सभाई मादूपूर दो ही जिलों में थी शेश जिलों में उसका कोई किसी तरह का प्रभाव नहीं तो मैं यहाँ यह कहना चाहता हूँ कि जब कॉंग्रेस की सरकार्थी कमलनाथ मुख्य मस्रिफ है आदर ने कमलनाथ जी ने अशोग गलोच साब के पत्र का जवाब देते हुए कहा था कि यह मज्जे प्रदेश के विपरीत है हमें इसमें किसी भ जिलों के लगबक तीन करोर से जादा लोगों के जीवन गिल जुड़ावा विशे उस विशे के लिए मुझे अगर धरातल पर उतर के संगर्ष भी करना पड़े तो मैं करना हूँ का करना पसंद करूँ पूर्वी इस्से से और इन तेरा जिलों से जुड़ावा एक विश चेश विशे इस्टन राजस्तान कैनाल जिसकी परिकल्बना सरुपृत्म नदी जोड़ने के प्रकल्ब के रूप में मानियाटल जी की सरकार में की गई थी लेकिन उसको अनवाइबल मानते हुए उस समय उसको स्तगित कर दिया गया वसंद्रा जी की सरकार के समय में पीने का पानी मिले दो लाक हेक्टेर सीचाई का रखबान नया सजीत हो और लगबग 80,000 हेक्टेर जमीन जो एक्जिस्टिंग कमांड है जो छोटे-छोटे बांदों से होती है और पानी की आवक नहोंने के कारण से वो सीचाई पुष्री नहीं हो सकती उनके स्थरीकरन का अभी उसमें प्रस्तावतार लेकिन क्योंकि उस परियोजना को बारत सरकार ने जिस तरह के मानक 1960 के दशक से बने हो उन मानकों के अनुरूप नहोंने के कारण से केंद्र सरकार के जलसंसादन मंत्राले ने मंत्राले के अधीन काम करने वाले केंद्री जल आयोग ने उस पर स्विक्रती न प्रदान करते वे वापस उसको ठीक करने के लिए बेजा था दो दोजार सत्रा में राजस्तान सरकार ने ये प्रस्ताव जाच के लिए अनुमती के लिए बारत सरकार को भेजा था और 2018 के लगबग अगस्त के महीने में बारत सरकार ने वापस राजस्तान सरकार को लिख करके सोधेच दिया था कि इसमें इस तरह के संशोधन करने की आवश्यक्ता है लेकिन दुर्बाके से 2018 में सरकार बदर जाने के बाद में वर्तवाल सरकार ने इस योजना को आगे बढ़ाने के बज़ाए इस योजना को राजनीती की फुटबॉल या गोटी बनाने का काम किया निरंतर राजनीती कुरूप से बयान बादियां और टिपड़ियां की विए दस बार बारत सरकार में जल्शक्ती मंत्राले में हमने मीटिंग्स आयोजित की नौ मीटिंग्स दिल्ली में हुई हर मीटिंग पर सूचना देने के बाद में और पहले स्विक्रती देखर के भी बाद में किसी भी एक मीटिंग में भी राज़स्तान सरकार के कोई मंत्री जो है वो उपस्तित नहीं अधिक सामने चर्चा होती थी वो कहते थे कि हम इसे सहमत हैं लेकिन राजनीतिक रूप से इस पर नेड़ने पॉलिटिकल गवर्रमेंट को करना है और नौ बार मीटिंग में नए आने के बाद में मानिव्रदान मंतर जी के निर्देश से हमने जैपुर में जाकरे मीटिंग करी के मीटिंग के नोटिस इश्यू में एक महीने बाद में 18 अपरेल 2022 को जब हमने मीटिंग करने के लिए वहाँ गए हुँ तो 17 अपरेल की रात को दर्स में एक छोटे करमचारी डिप्टी डिरेक्टर लेवल के अधिकारी नहीं एक चिठ्थी लिख करके कि नहीं मंजाब की मीटिंग में मंत्री और मुख्यमंत्री दोनों नहीं आ सकते हैं ऐसी सूचना देकर के मीटिंग को मैं नहीं आना का ऐसा न पानी आता था उससे इन 13 जिलों को पीने का पूरा पानी मिलता था जो असी अधार एक्टेर लगबक दो लाक एकड जमीन के सीचाई के स्तेरी करण का बेप्रस्ताव लेकिन पानी के सीमित्ता के करण से नया रखबा सजित नहीं हो सकता था जो केवल धॉलपुर और लेकिन राजस्तान सरकार ने उसको स्विकार नहीं किया और राष्ट्रिय परियोजना घोशित की जाए इसको लेकर के लगातार राजनी किसी भी परियोजना को राष्ट्रिय परियोजना घोशित करने के लिए चार विशियों की आवश्यक्ता होती है पहली कि उसका तक्न क्लेरंस मिले वो भी राजस्तान सरकार ने प्राप्त नहीं किये पीसरी एन्वारमेंट की स्विकृति मिले क्लेरंस मिले वो भी राजस्तान सरकार नहीं लिए चारों स्विकृति हम मिलने के बाद में कैबिनेट के पास में जाता है कैबिनेट उसको राष्ट्य परियोजना गोशित करो अभी तो हम पहली सीड़ी नहीं चड़े और हम कहते हैं एक हमको रज्रास्तान सरकार कहें एक रज्टय परियोजना गोशित करो और उसको लेकर इन्होंने राज़ूती करना प्रारव के बाद में मानिय अशोक गैलोज साहब ने 2022 में स्टेटमेंट दिया क्योंकि मध्यप्रदेश ने राजस्तान की इस परियोजना जिसको राजस्तान सरकार और गैलोज साहब कह रहे थे कि हम इसको खुद बना देंगे, हमकों के अंदर सरकार की जरुरत नहीं है तो मध्यप्रदेश सरकार ने इस पर सुप्रीम कोट में एक वार दायर करते और इस समय में आपको ये भी बताना चाहता हूँ क्योंकि गैलोज साहब बार बार ये चर्चा करते हैं कि बारतिय जन्ता पार्टी की सरकार मध्यप्रदेश में वो राजनीती करने हैं को अनुमती प्रदान नहीं करने तो मैं यहां यह कहना चाहता हूँ कि जब कांग्रेस की सरकारती कमलनात मुक्य मस्रीफ है आदर ने कमलनात जिने अशोक गैलोज साहब के पत्र का जवाब देते हुए कहा था कि यह मध्यप्रदेश के विपरीत हैं मैं इसमें किसी भी तरह से सहमती नहीं जाए जब सरकार आपकी थी वहाँ दब्री आप से किसी नहीं ले ले पाई और उसके बाद में केलोज साहब ने राजस्तान की सरकार ने निर्ने किया और एक तुगले की फर्मान जारी किया कि हम अपने खर्चे से पंद्रा हजार करोर रुपे की लागत से इस योजना को पूरा है मैं एक प्रेश्ट आप से पूस्ट रहा हूँ ERCP 2017 में उसकी DPR वेबकॉस ने बनाई तब 40,000 करोर रुपे का अनुमान किया थी इसकी लागत 40,000 करोर हो थी यह कौन सा र्यादू था कि जिस ERCP को बनाने की बात कर रहे हैं जिसकी परियोजना की डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट भी वेबकॉस ने बारत सरकार नहीं वेलके एक अधीन काम करने वाली सहस्ता नहीं बना करके दिये कि अब 15,000 करोड में 13 जिलों को पानी मिल जाए जिम्मेदारी से आपको कहता हूँ कि जो वसंद्रा जी के समय में जो योजना बनी थी उसमें लगबद 2800 MCM पानी राजस्थान को मिलना थी जब इसको 75% डिपेंडेबिलिटी पे बनाते थे तो भी 1700 MCM पानी को मिल में राजस्थान की इस्से में आता है लेकिन जब एशोग गलोट साब ने नई योजना बनाई उसमें केवल 500 MCM पानी राजस्थान सरकार राजस्थान की इस्से में मिलता है 521 MCM और उस 521 MCM से ने बरतपूर को पानी मिलने वाला है ने दॉलपूर को पानी मिलने वाला है ने सवाइमादपूर को पानी मिलने वाला है ने दौसा को पानी मिलने वाला है ने अलवर को पानी मिलने वाला है ने बारा को पानी मिलने वाला है ने करोली को पानी मिलने वाला ह किसी भी 10 जिलों में किसी को एक बुंद भी पानी नहीं मिले केवल अजमेर जैपूर शहर और टॉंक इन तीन जिलों को तीन शहरों को पीने का पानी की एक योजना इन्होंने 15,000 क्रोड रुपए में बनाते हैं मैं आप सब के मार्जम से एक प्रश्ण करना चाहता हूँ और आप सब को एक आप सब के दिमाज में एक प्रश्ण चोड़ना चाहता हूँ कि अगर इसको 50% की जगे 75% डिपेंडेबिलिटी पर बनाया जाता तो 40,000 क्रोड रुपए में से 60% पैसा भारत सरकार वेहन करते हैं तो राजस्तान की सरकार को सिर्फ 16,000 क्रोड करत करने की 16,000 क्रोड में 1700 MCM पानी मिलने वाला था जिससे इन 13 जिलों को अगले 30-40 साल तक पीने के पानी की गारंटी होती इन 13 जिलों में रहने वाली लगबग राजस्तान की 40% आबादी के को पीने के पानी की गारंटी होती और साथ में इन 13 जिलों की जिसकी सूची में आपको उपलब्द करा दो हूँ उसकी लगबग दो लाक एकर जमीन को सीचाई की सुविधा भी मिलती और वो करने के बजाए 16 अजार करोड रुपए खर्च करके किसी एक भी खेत को एक भी भूंद पानी दिये बगएर केवल तीन शेरों के लिए योजना बनाने के नौटक की गैलोच साथ की सरकार कर दिये इसको सफाई की द्रश्टी से नहीं देखता लेकिन इन दस जिलों के लगबग तीन करोड से जादा लोगों के जीवन के जुड़ावा विशे उस विशे के लिए मुझे अगर धरातल पर उतर के संगर्ष भी करना पड़े तो मैं करना पसंद करूँ है अगर जिस लिंक को प्रस्तावित किया है अगर वो लिंक बन जाता है तो भविशे में कभी भी लिख करके रखिएगा कभी भी भरत्पूर सही तिन दस जिलों में एक पूल भी पानी नहीं आ सकता है ताजा खवरों के लिए बिजिट करें The Fact India की वेबसाइट और डाउनोड करें The Fact India एप